And gamers, welcome to the Indian Gamer, जहां हम बात करते हैं गेम्स और पीसीज की। तो आपको इंटरेस्ट है गेम्स और पीसीज में तो चैनल को सब्सक्राइब करें और happy new year twenty twenty two. और आज हम बात कर रहे हैं इस Topic के ऊपर कि Shopkeeper से गंदी वाली फीलिंग क्यों आती है और Influencer से पूरी नॉलेज क्यों नहीं मिल पाती है, और Shopkeeper और YouTuber जो हैं उन दोनों की बातें कुछ अलग अलग सी क्यों होती हैं। ओवरऑल पूरा सिनेरियो क्या है, मेरा लोकल Shopkeeper जो मेरे शहर के अंदर है उससे फीलिंग क्यों नहीं आती है, जो बड़े मार्केट में बैठे हुए हैं जैसे नेहरू पैलेस और लेमिंगटन रोड उनसे अच्छी फीलिंग क्यों नहीं आती है। ये सब चीजों के बारे में बात करेंगे आज के वीडियो में, जिसका नाम है Shopkeeper वर्सेस YouTuber. देखो पहले शुरू कर लेते हैं कि गंदी फीलिंग क्यों आती है Shopkeeper से। Shopkeeper कहता है कि मेरे से नॉलेज मत लो, मेरे से नॉलेज और प्रोडक्ट दोनों लो। अगर सिर्फ नॉलेज लेने आ रहे हो और अभी सोच रहे हो समझ रहे हो तो मेरे पास ना ही आओ तो बढ़िया है। कहीं तो मुंह पे कह देते हैं Shopkeeper कि हमारा टाइम बर्बाद मत करो, हमसे प्रोडक्ट लेना है तो बात करो, तो नॉलेज ले सकते हो, हम बात करेंगे, वरना हम बात नहीं करेंगे। खैर उनका थोड़ा सा जेन्युइन पॉइंट भी है, वो बिजनेस करने के लिए बैठे हुए हैं, वो मतलब ये आपको खुश करने में, आपको कन्विंस करने में, आपको सेटिस्फाई करने में कम इंटरेस्टेड है, वो इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं कि आपसे पैसे कैसे बनाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कैसे खींच लें। कई जगह प्रमोट होता है कि On-call advice मिल जाएगी। अब तो Shopkeeper भी साफ साफ मना करने लगे हैं कि On-call advice वडवाइस कुछ नहीं मिलेगी, टाइम हमारा वेस्ट मत करो। पहले नंबर दिया करते थे कि व्हाट्सएप नंबर ले लो हमारा, ये नंबर ले लो, अब वो भी बंद हो गया है। जो जिन्होंने पहले कभी दिए थे नंबर कि हमसे बात कर लेना, उन्होंने भी अब बात करना बंद कर दिया है। दूसरा price की बात कर लो, Shopkeeper के साथ एक और प्रॉब्लम है, एक पर्टिकुलर price पे बात तो करो तब जाके कंपेरिजन हो पाएगा ना। अब Shopkeeper के पास जाओ, उससे जैसे ही पूछो थोड़ी सी जानकारी आप अपनी बताओ तो वो कहता है मैं हजार में कम में दे दूंगा। तो पहले ही कम में देना भाई, मतलब वो तो मुझे पता है कि आप प्रॉफिट कमाने के लिए बैठे हुए हो, तो आप पहले ही बता दो ना मुझे कि कम में दोगे, जो एग्जैक्टली कम से कम price होती है, तो वो करते नहीं है। इसमें हम उन्हें गलत नहीं कह रहे हैं, मतलब उन पर एक इल्जाम सा नहीं थोप रहे हैं, बस ये है। लेकिन अगर आप रिसर्च करके आओगे और कह दोगे कि इतने का मिल रहा है तो कहता है हजार में कम में दे दूंगा, वरना वो भी आपको हजार छोड़ो वो दो या तीन हजार बढ़ा के बोल रहा है। तो जब ऐसा गेम खेल रहा है कोई बंदा, सामने वाला ऐसा गेम खेल रहा है आपके साथ पैसों में, तो फिर उसमें आप बिलीव कैसे कर लोगे? आपको तो पता है जितना ये ठग सकेगा उतना ठगने की कोशिश करेगा। दूसरा Shopkeeper को लेकर एक और बात है कि क्या इनमें से कोई टेस्टिंग करता है? जो ये हमें एडवाइस देते हैं शॉपकीपर्स, क्या ये टेस्टिंग करते हैं? जैसे बाहर की कंपनीज हैं जो Pre-built पीसीज बेचती हैं तो भयानक टेस्टिंग करती हैं, भयानक, मतलब एडिटिंग के ऊपर, गेमिंग के ऊपर सब टेस्टिंग करती हैं। तो ये लोग करते हैं, ये लोग लगाते हैं कि ऐसे स्क्रीन हो गई, या फिर कहीं सुनी पुरानी बातें ही बताते हैं, जो हो सकता है आपसे ज्यादा नॉलेज रखता हो, वो Shopkeeper है, वो वो इतने सारे हार्डवेयर के अपने हाथ में रखे हुए है, उसको एग्जैक्टली पता है ये क्या चीज है, तो हो सकता है वो आपको अच्छी गाइडेंस दे पाए। लेकिन क्या वो टेस्टिंग कर रहा है? आपसे तो ज्यादा नॉलेज है, ये बात तो फैक्ट है, लेकिन क्या वो टेस्टिंग कर रहा है जो आपको exactly latest trending twenty twenty two वाली एडवाइस दे सके? दूसरा क्या करते हैं ये, अब अब जब हार्डवेयर के साथ खेल रहा तो उसे बड़े बड़े शब्द पता है, कोई नया बंदा आया उसके सामने वो कह देगा ये वर्चुअलाइजेशन में यूज हो जाता है और वर्चुअलाइजेशन कर लेंगे आप और एंथुसियास्ट क्लास है। अब जो नया बंदा है वो तो घबरा जाएगा, वो कहेगा वर्चुअलाइजेशन तो मुझे पता नहीं है, मैं तो बिगनर हूँ, नूब हूँ, तो शायद ये सही कह रहे हो और शायद मुझे पता ही ना हो, जो भी ये कहेंगे वो सही है। बड़े बड़े वर्ड्स ले लेके आपको कन्विंस किया जाता है। और एक बात याद रखो, शॉपकीपर वो सामान ज्यादा पुश करेगा, आपको वही लेने की सलाह देगा जो उसके पास प्रोडक्ट अवेलेबल है स्टॉक में। वो वो उस प्रोडक्ट की तारीफ क्यों करेगा जो प्रोडक्ट उसके पास नहीं है, उसके हाथ में नहीं है। जब वो बेच ही नहीं पाएगा आपको तो उसकी तारीफ क्यों करे। इसका एक एग्जांपल देता हूं, सी पी यू में जब फाइव थाउजेंड सीरीज और ट्वेल्व थाउजेंड सीरीज इंटेल की, ए एम डी की फाइव थाउजेंड सीरीज और इंटेल की जो है ट्वेल्व थाउजेंड सीरीज अवेलेबल है, तो फिर थ्री थाउजेंड सीरीज ए एम डी की और टेन थाउजेंड सीरीज जो है ये इंटेल की, इसकी बात क्यों कर, कर रहे हो आप? टेन सीरीज के प्रोसेसर्स की आप क्यों बात कर रहे हो पुराने वालों की? क्यों? क्योंकि वो स्टॉक में है। इस, ये एक मेन रीजन है। आप ये तो कहो कम से कम कि जो फाइव थाउजेंड सीरीज का है वो इस तरह से फायदेमंद है, या उसकी price है, जैसे आर फाइव है, अगर थ्री थाउजेंड सीरीज का ए एम डी का आर फाइव है या फिर फाइव थाउजेंड सीरीज का ए एम डी का आर फाइव है, तो इन दोनों में अंतर क्या है? पैसे ज्यादा है तो अंतर भी तो बताओ। वो सिर्फ इतनी बात करेंगे कि छह कोर बारह थ्रेड उसमें भी है, छह कोर बारह थ्रेड इसमें भी है, आप ज्यादा पैसे दे रहे हो, फाइव थाउजेंड सीरीज में आ रहे हो, कोई फायदा नहीं हुआ। क्यों नहीं फायदा हुआ? वो कंपनी जिसने ए एम डी ने निकाला है <laughs> फायदे के लिए ही निकाला और लोग खरीद भी रहे, कम से कम बताओ तो सही। लेकिन वो बताएगा वो जो प्रोडक्ट उसके स्टॉक में होगा। और अगर बात करो ना आप ये price टू परफॉर्मेंस रेशो की और ग्राफ्स की, तो वो कहां से आएंगे? वो नहीं आएंगे price टू परफॉर्मेंस रेशो। जब price ही आपका ऐसे फ्लक्चुएट हो रहा है कि पूरे मार्केट में पता करे आओ हजार रुपए कम में दे दूंगा, दो हजार रुपए कम में दे दूंगा, पूरे मार्केट में पता करे आओ, तो price तो यही फ्लक्चुएट हो गया, तो ग्राफ कहां से बनेगा price टू परफॉर्मेंस रेशो का? एक price तुम अपनी पक्की रखते जो सबसे लो से लो थी, तो वो price टू परफॉर्मेंस रेशो नहीं बनेगा। आप रिसर्च आपकी ढंग से नहीं हो पाएगी कि हजार रुपए अगर हजार दो हजार रुपए किसी और चीज में अगर बढ़ा के आप ले सकते थे तो फिर आप उस पर जाओगे। एक कॉमन कॉम्बिनेशन शॉपकीपर्स पे चल रहा है कि टेन फिफ्टी टी आई और थर्टी सिक्स हंड्रेड वो बेच देते हैं। अब एक तो थर्टी सिक्स हंड्रेड के साथ मैं टेन फिफ्टी टी आई नहीं लगाऊंगा, बल्कि ये पीसी अगर आप पचास साठ हज़ार का बना रहे हो तो मैं तो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी को ही आपको रिकमेंड करूंगा। और ये कहूंगा कि जब प्राइसेस ग्राफिक कार्ड के लो हो जाएं, जो कि लंबा टाइम शायद नहीं होंगे, या आप पैसे इकट्ठे कर लो तो उसमें लगा लेना। अब टेन फिफ्टी टी आई भी अगर आपने लगा लिया तो कोई मतलब अच्छा ग्राफिक कार्ड है, लेकिन अब बहुत पुराना हो गया है और price उसकी, आप टेन फिफ्टी टी आई मुझे बेच रहे हो, price उसकी इक्कीस हज़ार है। वो जब लॉन्च हुआ था खूब खरीदे गए थे, हम सबने खरीदे थे, बारह हजार कॉस्ट हुआ करती थी, वो इक्कीस हजार का आज जो है ग्राफिक कार्ड ला दिया। अच्छा, अब वो गेम तो चलाता ही है, जो बंदा बिल्कुल नया पीसी बिल्डर है, उसे नई नॉलेज है ग्राफिक कार्ड और सीपीयूज के लिए, उसका गेम तो चली गया, बस ये है। लेकिन शॉपकीपर को भी बताना पड़ेगा कि तुम्हारे पास ये ऑप्शंस हैं, तुम फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी जैसे ए पी यू की तरफ भी देख सकते हो। वो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी चल लो मत, हम ये नहीं कह रहे हैं कि ten fifty T I plus thirty six hundred वाला कॉम्बिनेशन बेच दिया और वो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी वाला जो है उससे बेहतर है या बेकार है, हम कुछ भी नहीं कह रहे हैं, लेकिन ऑप्शन तो उसे बता दो कि फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी ये लेके आता, ten fifty T I plus thirty six hundred ये लेके आता। उसको बताओ कि ए पी यू नाम की भी चीज होती है, तुम्हारे पास ग्राफिक कार्ड लगाने का फ्यूचर में जो है ऑप्शन है, ये सब बताइए तो। और एक साफ साफ कोई भी शॉपकीपर हो, मैं अभी भी देखता हूं कि G T seven ten, G T seven thirty अभी भी गेमिंग के लिए सजेस्ट किए जाते हैं कि लगा लो गेमिंग हो जाएगी। अब गेमिंग हो जाएगी उसमें वो ज्यादा से ज्यादा क्या चला के दिखा देंगे, जी टी ए फाइव। अरे दो हज़ार तेरह का गेम है भाई, कितना पुराना, दस साल होने जा रहे हैं, क्या बात कर रहे हो।
G T seven ten और G T seven thirty तो आपको खरीदने ही नहीं है किसी भी कीमत पर। लेकिन G T seven ten और G T seven thirty क्यों बताए जाते हैं शॉपकीपर की तरफ से? क्योंकि ये सस्ता पड़ जाता है। ये आज भी पीसी अगर आप बनाने जाओगे तो टेन फोर हंड्रेड के साथ, टेन फोर हंड्रेड एफ के साथ मिला के आप इसको बीस बाईस हज़ार का, पच्चीस हज़ार के नीचे का आदमी पीसी बना सकते हो, जिसमें वो कह देगा देखो मैंने ग्राफिक कार्ड भी लगा दिया और जी टी ए फाइव जैसे गेम भी चल रहे हैं, देखो है उसमें साइबर पंक जैसे गेम थोड़ी ना चल जाएंगे। जी टी सेवन टेन है, पैसे घुस भी गए, इससे अच्छा तो रोक ही लिया होता आपने, एक ए पी यू ही ले लिया होता जिसपे लिमिटेड गेमिंग अभी हो रही है सेवन टेन जैसी, तो वैसे ही आप फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी पे कर लेते। लेकिन हाँ वो बात अलग है, मैं मान रहा हूँ कि G T seven ten, G T seven thirty जैसे graphic card plus ten four hundred F जैसा प्रोसेसर और कहाँ फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी, ये वाला जो कॉम्बिनेशन था जो शॉपकीपर ने बताया था वो पच्चीस हज़ार तक बन जाएगा। जो फिफ्टी सिक्स हंड्रेड जी है वो वाला पीसी जो है वो साठ हज़ार तक बनेगा, पचपन हज़ार पचपन हज़ार तक का बनेगा। लेकिन ऑप्शन बताइए तो सही, और G T seven ten, G T seven thirty के साथ आप कितने लिमिटेड हो जाएंगे ये भी एग्जैक्टली बताइए। अब ये रिसर्च वगैरह शॉपकीपर तो दिखाने सरा, जो शॉपकीपर है अगर उसे डिफाइन करना हो वो ज्यादा से ज्यादा फोकस करता है कि चीप से चीप ऑप्शन क्या है, जो मतलब इकोनॉमी हो जाए वो बात है। ज्यादातर लोग भी यही कहने आते हैं, गलती पूरी शॉपकीपर की भी नहीं है, ज्यादातर लोग भी यही पूछते आते हैं कि भैया हमें सस्ते से सस्ता बनाओ। कई लोग जो है बच्चे होते हैं उनके पेरेंट्स लेने आते हैं कि ज्यादा मत देखो, उनको एक्सपेंडेबिलिटी और अपग्रेडेबिलिटी इस सब के बारे में कौन बताएगा कि आपके पास ये ऑप्शन है, और गुड एक्सपीरियंस गुड एक्सपीरियंस के बारे में कौन बताएगा। यहां आता है Influencer और YouTuber, जो एक बार को सॉलिड तरीके से कहेगा कि आप एक बार को महंगा जरूर ले रहे हो कुछ, लेकिन ये बेहतर एक्सपीरियंस देगा आपको। वो अल्ट्रा चीप है, काम भी कर रहा है एक तरीके से, लेकिन उस पर अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होगा। एक्सपीरियंस इंपॉर्टेंट नहीं है। सारा कार का जो है, जो ऑटोमोबाइल्स हैं उनका सारा बिजनेस ही इस चीज पे खड़ा हुआ है। वही पॉइंट ए से पॉइंट बी तक तो कोई भी गाड़ी ले जा सकती है चार पहिए वाली, लेकिन जो इतना बड़ा सेक्शन जो चल रहा है कि तीन लाख से लेकर तीन करोड़ तक की गाड़ियां हैं, उसमें एक्सपीरियंस की तो बात है। चार पहिए तो सब में है, गाड़ियां तो सभी हैं, कि आपको ओवरटेक करने में कितना टाइम लगेगा, और आप अगर छह घंटे का सफर करते हो तो किसी कार में आपको फील भी नहीं होगा, किसी में आप बोल जाओगे, ये सब कौन बताएगा। और मैंने तो कई शॉपकीपर्स को ये भी कहते हुए सुना है कि राइजन तो मतलब लेना ही नहीं चाहिए, उसमें हीटिंग इशूज हैं। अब ये तो बिल्कुल ही गलत नॉलेज है ना। अब अगर ऐसी बातें कोई करता है कि भाई आप तो जानते ही हैं एम डी तो महंगा, ये वो महंगा भी है और गर्म भी चलता है और बेकार है, आप तो जानते ही हैं। अब जो खरीदने आया है बंदा और वो उसे नॉलेज नहीं है तो वो तो सोचेगा हाँ ये अगर ऐसे कह रहे हैं ना कि आप जानते ही हैं तो बड़ा कॉमन नॉलेज होगी कि एम डी बेकार है। अभी भी शॉपकीपर्स बड़ी जगहों के भी यही कहते हैं। लेकिन यहाँ बात आती है YouTuber की और Influencer की, वो ये भी बताएगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, A M D Ryzen जैसे सी पी यूज बहुत टक्कर देते हैं इंटेल को, और इंटेल भी बहुत बढ़िया बढ़िया सी पी यूज निकाल रहा है। आपके पास सारे ऑप्शंस हैं, आप दोनों ऑप्शंस नाप लो और उसके बाद बात करो। जो गुड एक्सपीरियंस वाली बात मैंने करी थी वो भी आपको Influencer या YouTuber बताता है। ऑल्दो YouTuber और Influencer अब सामान बेचता नहीं है, तो उसका जो है नॉलेज देने का ही काम रह जाता है। नॉलेज देने का काम जो है वो इतना प्रॉफिटेबल नहीं होता, लेकिन फिर भी प्रॉफिटेबल है। तो ओवरऑल तो मैं यही कहना चाहूंगा कि आपको दोनों की बातें सुननी चाहिए और उसके बाद जज करना चाहिए, अपनी अकल लड़ानी चाहिए। आपको ये भी समझना चाहिए कि जैसे जैसे एक Influencer होता है वो थोड़ा डरा हुआ होता है, जो YouTuber होता है आप ये समझो उसके अंदर डर ये है कि मेरी रिलेशनशिप मेरे व्यूअर के साथ खराब हो जाएगी अगर मैंने ऐसे सही बात नहीं बताई तो। आप ये समझ के चलो, क्या Shopkeeper का ये है, अगर आपका खराब होता है तो हो जाए, उसको दस और संभालने हैं, आपसे मतलब ही नहीं है, उससे पैसे से मतलब है। मेन चीज ही यही है कि वो बिजनेस करने बैठा हुआ, सामान बेचेगा, पैसे कमाएगा, इससे ज्यादा उसको कोई रिलेशनशिप आपसे नहीं चाहिए। लेकिन एक Influencer या YouTuber जो है थोड़ा जिम्मेदारी के साथ और लिखा पढ़ी वाली बात बोलेगा, तो इस पे आपको गौर करना चाहिए। दूसरी एक और बात, अब जो है मैं आपको बताता ही आ रहा हूँ, प्रीबिल्ट का जमाना चल रहा है, हर दूसरा आदमी प्रीबिल्ट बेच रहा है, हर एरा कहरा नत्थु गहरा प्रीबिल्ट पीसी बेचने पे तुला हुआ। तो आपको ये भी समझना चाहिए कि वो ज्यादा इंटरेस्टेड है पूरा पीसी बेचने में। वो पैकेज इस तरीके से करेगा, आपको पुश इस तरीके से करेगा कि पूरा पीसी बनवा लो, मेरा दिमाग मत चाटो, मेरे को एक एक कंपोनेंट के लिए परेशान मत करो, मुझे पूरा पीसी दो। वहीं पे जो Influencer है वो एक बार को इंडिविजुअल कंपोनेंट्स की भी बात करेगा, साथ में ये भी बात करेगा कि ये सस्ता है, इसे लो। वो पूरे पीसी के हिसाब से बात नहीं कर रहा है, वो कंपोनेंट की बात कर रहा है। लेकिन यहां पर मैं एक Shopkeeper की थोड़ी सी तारीफ करना चाहूंगा और YouTuber की थोड़ी सी बुराई करना चाहूंगा। क्या होता है, नए नए कंपोनेंट्स आते रहते हैं मार्केट में, तो Influencer और YouTuber को वो लेटेस्ट ट्रेंड्स के हिसाब से चलना पड़ता है। भाई व्यूज नहीं आएंगे, उसे नया नया हार्डवेयर कवर करना है, फिर ये भी कहना है कि देखो ये कितना बेहतर है उससे। और जो Influencer और YouTuber है वो ज़्यादातर नॉलेज अपनी लेते हैं मीडिया से, वो इंटरनेट पे ही जाते हैं, वहीं से नॉलेज लेते हैं, वहाँ हर तरफ तारीफें होती हैं। इंटेल का नया प्रोसेसर लॉन्च हुआ तो हर समय वही बात हो रही होगी। तो YouTuber जो है वो लेटेस्ट ट्रेंड की बात करेगा, जो लेटेस्ट हार्डवेयर आया उसकी बात करेगा। यहीं पे जो है जो पुराना हार्डवेयर था वो अच्छा था, शायद वो सस्ता हो गया था, आपका काम हो जाता उसमें, लेकिन वो बात जो है वो YouTuber ने करनी बंद कर दी। यहां पर थोड़ी मैं तारीफ करना चाहूंगा Shopkeeper की कि अगर पुराना सीपीयू, पुराना जीपीयू या पुरानी कोई चीज अच्छी चल रही है तो वो उसे भी सजेस्ट करते हैं। जब वो बिक रही है और काम भी कर रही है तो Shopkeeper क्यों नहीं सजेस्ट करेगा वो। और मैं आजकल एक ट्रेंड देख रहा हूँ कि दिल्ली वर्सेस मुंबई का स्टार्ट हो गया है ट्रेंड। <laughs> जो दिल्ली के नेहरू पैलेस वाले हैं वो लेविंगटन रोड वालों की बुराई करते रहते हैं, आज तक तो नहीं सुना था लेकिन अब शुरू हो गया। और जो मुंबई वाले हैं कि अरे वो नेहरू पैलेस वाले तो लूटते हैं, वो जीपीयू के प्राइसेस बहुत महंगे बेच रहे हैं, ये कोई तरीका थोड़ा ही ना, वो तो लूटपाट कर रहे हैं। ये आजकल शुरू हो गया दिल्ली वर्सेस मुंबई, जो पहले नहीं सुना था लेकिन अब सुनने में आ रहा है। वैसा ऐसा कुछ भी नहीं है, आपका जहां पास मिले, जहां सस्ता मिले, अब तो इंटरनेट पे भी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो आपको तो रिसर्च अपनी कर लेनी चाहिए और उसके हिसाब से चलना चाहिए। अच्छा, एक YouTuber की और बुराई करते हुए चले, जो ये पुश करते हैं हार्डवेयर, जो मैं कह रहा हूँ Shopkeeper लालची होता है, <laughs> पैसे पैसा पैसा करता रहता है, तो Influencer की भी तो आप ये समझो, जो YouTuber है वो भी तो अमेजोन के एफिलिएट लिंक देता है, आप समझ रहे हो। जब कम आप खरीदते हो कुछ और वो एंटी शॉप शॉपकीपर अगर बात कर रहा है तो उसका फायदा हो रहा है ना, उसका जो बिकेगा Affiliate Commission मिलेगा तो तो YOUTUBER को फायदा होगा। तो ये सारी बातें आपको जाननी चाहिए और उसके हिसाब से फैसला करना चाहिए। और YOUTUBER की बात सिर्फ ये नहीं है कि वो बहुत अच्छा है और सिर्फ Affiliate Commission के फायदे के चक्कर में काम कर रहा है। आप ये भी समझो कि YOUTUBER को जो है आजकल यूट्यूब के जब एनालिटिक्स ही ऐसा है तो जल्दी जल्दी चर्न आउट करने हैं वीडियोज़, और वो तीन मिनट से ज़्यादा की वीडियो बनाएगा तो फिर वो बना कैसे पाएगा रोज़। तो ये भी समझने वाली बात है कि वो जो नॉलेज दे रहा है वो बड़ी बेकार सी नॉलेज है और शायद घिसी पिटी पुरानी नॉलेज है, वो कुछ काम की नॉलेज नहीं है। तो आपको ये भी समझना पड़ेगा कि ज़रूरी नहीं है कि जो YOUTUBER जो नॉलेज दे रहा है वो अच्छी नॉलेज है, वो बेकार बात भी हो सकती है, पूरी सु, सुनी सुनाई बेकार बात हो सकती है। अब उसकी मजबूरी है, आप समझो उसे व्यूज़ चाहिए और वो क्लिक बेटी बातें करेगा, क्लिक बेटी बातें करेगा, टाइटल में भी ऐसी बातें होंगी जो आपको वीडियो तो खींच लाएं, आपका समय भी बर्बाद हो और कुछ आपको मिले नहीं। वहीं एक बार को शॉपकीपर से अगर बात करोगे तो मुद्दे की बात भी हो सकती है शॉपकीपर से, उसको व्यूज का कोई चक्कर नहीं है, उसको नहीं मतलब है कि, कि, कि मैं ऐसी क्लिकबेटी बात करूं कि जिससे कि आदमी मेरे पास आए, उसको तो सामान बेचना है, वो तो मुद्दे की बात करेगा। यहीं पे जो है कुछ पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिल जाते हैं शॉपकीपर को बजाय YOUTUBER के। एक और एग्जांपल देता चलूं YOUTUBER वर्सेस शॉपकीपर का। YOUTUBER आपको आर जी बी दिखाता रहेगा, ठीक है, <laughs> YOUTUBER आपको आर जी बी दिखाता रहेगा, शॉपकीपर आपको एक बार को कहेगा कि भैया देखो आर जी बी में क्या फायदा है। एक बार को शायद शॉपकीपर कह दे कि ये आर जी बी में क्या फायदा है, जबकि वो भी हो सकता है कि वो भी आपको आर जी बी की तरफ पुश करे कि महंगा हमारा हार्डवेयर बिक जाए और ज़्यादा प्रॉफिट आए। वही जो वही वाली बात है, एक लाख का पी सी बन रहा है तो एक लाख दस हज़ार का बन जाए अगर आर जी बी कंपोनेंट घुसवा दिए। लेकिन Influencer को देख देख के आप इन्फ्लुएंस हो रहे हो, शॉपकीपर पे तो अभी गए नहीं ना, उस Influencer ने आपके दिमाग में भर दिया आर जी बी आर जी बी और बिना आर जी बी के जिंदगी झंड। तो यहां पर भी आपको समझना पड़ेगा कि कैसे Influencer भी आपके लिए बुरा हो रहा है। लेकिन शॉपकीपर जो है ना वो अपनी फील्ड का, चलो ठीक है उसे मान लेते हैं कि आपको बेचना आता है वगैरह वगैरह, लेकिन YOUTUBER जो है या Influencer है, यहाँ मैं तारीफ करना चाहूंगा कि वो पूरे एक्सपीरियंस की बात कर रहे हैं, जैसा कि मैं कहता हुआ आया हूं। कभी भी आपको कोई जो शॉपकीपर है वो ये कहेगा कि गेमिंग टेबल कैसी होगी आपकी, जो कारपेंटर आएगा उससे लकड़ी की कैसी बनवाना, लाइटें कैसी होनी चाहिए, एल ई डी कैसे लगानी है जिससे कि टेबल में ग्लो आए, जैसा YOUTUBER दिखाते हैं अपनी वीडियोज़ में, वो ऐसी कोई बात नहीं करेगा, उसमें दिमाग ही नहीं है इतना। आप इसका डिस्कशन करने जाओगे उसके पास, शॉपकीपर के पास, वो कहेगा भैया आगे बढ़ जाओ, जाओ उस रिसर्च करके आओ, हज़ार रुपये सस्ते में दे दूंगा, बस वही पुराना डायलॉग, तीन हज़ार रुपये सस्ते में दे दूंगा, पूछ के आओ, तब तक मैं लूटूंगा, तब तक लूटूंगा, तब उससे पहले नहीं दूंगा। लेकिन वो कभी भी फर्नीचर की बात नहीं करेगा। ये पूरा जो एक्सपीरियंस है, कैसे अच्छा करना है कि ये लगा लिया, या ये गाइडेंस है कि एक बार को अपने पी सी में भी तुम ये नाप तोल कर रहे हो ना कि हजार रुपए रैम में कम करके सी पी यू में लगा दूं, ऐसे कर रहे हो, तो तुम ये भी सोचो कि ये सारा पी सी में कम करके मॉनिटर में लगा दूं। अगर उस शॉपकीपर के पास मॉनिटर नहीं होंगे ना तो वो सजेस्ट नहीं करेगा, वो कहेगा महंगे से महंगा पीसी मेरी दुकान से उठाओ कि अगर मुझे चालीस हजार का फायदा हो रहा हो तो पचास हजार का पीसी मैं तुम्हें बेच लूं। इससे मतलब नहीं है कि तुम टेन एटी पी का मॉनिटर देने लेने जा रहे थे तो मैं तुम्हें रोक लूं और वो थर्टी थाउजेंड का मॉनिटर हूं। अगर उसकी दोनों शॉप पे दोनों चीजें होंगी तो एक बार को शायद गाइडेंस अच्छी दे दे। YouTuber और जो Influencer है उसका यहाँ पे कोई गेन नहीं है, वो आपको एक्चुअली में सही नॉलेज दे पाएगा। लेकिन वो बात हमेशा याद रखना आप कि Influencer भी या YouTuber भी जो गाइडेंस दे रहा है वो अपना बिजनेस चला रहा है, उसको भी पैसे कमाने हैं, तो कहीं वो सिर्फ पैसे कमाने वाली बात में ना रह जाए, कुछ अच्छी बातें भी बताए। पैसे कमा ले, बहुत अच्छी बात है, सब लोग पैसे कमाए, <laughs> सब अमीर हो जाए, अच्छी बात है, लेकिन आप ना लुट जाओ, ये भी इंपॉर्टेंट बात है। तो happy new year twenty twenty two पे ये आज हमने वीडियो बना दिया। वैसे मैं निराशावादी वीडियो बनाने वाला था ट्वेंटी ट्वेंटी टू की शुरुआत में कि जीपीयू प्राइसेस का क्या होने वाला है। मैंने कहा आज नहीं बना रहे, पहले दिन बनाएंगे तो अगले दिन बना लेंगे, तब उसकी बात कर लेंगे जो भी निराशा वाली बात बातें हैं। तो मैंने कहा आज पहले दिन तो अच्छी अच्छी बातें ही कर लें, थोड़ा ज्ञान बांट दें। और ये इंटरेस्टिंग Topic था जिसमें बनाना चाह रहा था shopkeeper versus influencer. Video अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब करें। मैं हूं आई जी, आप देखते हैं indian gamer चैनल। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय, टाटा।